मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपको अपनी केमिस्ट्री क्लास में। हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर फाइव। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कोलाइडी विलयन क्या होते हैं, वास्तविक विलयन क्या होते हैं और निलंबन क्या होते हैं, इनमें क्या डिफरेंसेस थे। फिर हमने कोलाइडी विलयन को समझने के बाद उनका वर्गीकरण स्टार्ट कर दिया था और इस वर्गीकरण में हमने तीन आधारों पर वर्गीकरण पढ़ लिया था। डी एम यानी कि परिक्षेपण माध्यम के आधार पर हमने चार प्रकार के सॉलों के नाम देखे थे। हाइड्रोसॉल जिसमें जल में कोलाइडी विलयन बनता है, एल्कोसॉल जिसमें एल्कोहल में कोलाइडी विलयन बनता है, बेंजोसॉल जिसमें बेंजीन में कोलाइडी विलयन बनता है और एरोसॉल जिसमें एयर में यानी कि वायु में कोलाइडी विलयन बनता है। फिर हमने दूसरा वर्गीकरण देखा था डीपी यानी कि परिक्षिप्त प्रावस्था पर आवेश के आधार पर। जब परिक्षिप्त प्रावस्था तथा परिक्षेपण माध्यम के मध्य घर्षण उत्पन्न होता है तो घर्षण उत्पन्न होने की वजह से डीपी पर आवेश आ जाता है। वो आवेश या तो धनावेशित होता है या ऋणावेशित होता है। तो अगर डीपी पर धनावेश आता है तो उसे धनात्मक सॉल कहते हैं और डीपी पर ऋणावेश आता है तो उसे ऋणात्मक सॉल कहते हैं। उसके बाद तीसरा वर्गीकरण हमने देखा था डीएम तथा डीपी यानी कि परिक्षिप्त परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था की भौतिक अवस्थाओं के आधार पर। और हम जानते हैं भौतिक अवस्थाएं तीन होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। और जब हम इनके विलयनों की बात करते हैं तो नौ प्रकार के विलयन सामने आते हैं। लेकिन बच्चों मैंने आपको बताया था कि गैस में गैस का कोलाइडी विलयन कभी नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? क्योंकि गैस का गैस में जो विलयन होता है वो हमेशा समांगी मिश्रण होता है, जबकि कोलाइडी विलयन एक विषमांगी मिश्रण होता है। तो हमने आठ प्रकार के सॉल पढ़े थे और उनके उदाहरण देखे थे। अब हम आगे चलते हैं, इसके दो प्रकार के वर्गीकरण और हैं जिनको हम इस वीडियो में देखेंगे और समझेंगे। हाँ, तो अगला जो वर्गीकरण है वो है परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य बंधुता के आधार पर, यानी कि डीएम और डीपी में आकर्षण बल हैं या नहीं है, ठीक है ना। तो आकर्षण बल है या नहीं है, या हम कहें कि उच्च हैं या निम्न कोटि के हैं, तो दो ही स्थितियां बनती हैं। तो कोलाइडी विलयन भी इस अवस्था, इस आधार पर केवल दो प्रकार के होते हैं कि परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य बंधुता अगर है यानी कि आकर्षण बल उत्पन्न है तो उसे द्रव स्नेही कोलाइड कहते हैं, जबकि अगर उनमें आकर्षण बल नहीं है या किसी प्रकार की बंधुता नहीं है तो उन्हें हम द्रव विरोधी कोलाइडी विलयन कहते हैं। तो पहले अपन बात करते हैं द्रव स्नेही कोलाइड्स। वे कोलाइडी विलयन जिनमें परिक्षेपण माध्यम तथा परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य आकर्षण बल या बंधुता पाई जाती है उन्हें हम द्रव स्नेही कोलाइड कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ क्या है, परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य आकर्षण बल है, तो जब इन दोनों अवस्थाओं को हम मिलाएंगे तो आसानी से मिक्सअप हो जाती हैं, यानी कि आसानी से बन जाते हैं और स्थायी भी हो जाते हैं। अतः इन्हें बनाने के लिए किसी विशेष प्रकार की विधि की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है ना। जैसे गोंद का विलयन बनाना है हमें, तो गोंद को जल में घोला जाता है और उसको उबाल दिया जाता है, तो एक साधारण विधि से हम इसको आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन साथ में इनका आसानी से पृथक्करण भी किया जा सकता है। मतलब क्या हो, जैसे गोंद को पानी में घोला और उबाल दिया तो गोंद का कोलाइडी विलयन बन गया। लेकिन अगर हमें गोंद को जल से पृथक करना है तो हम केवल इसको और गर्म करें, उबालने से धीरे धीरे पानी इवेपोरेट हो जाएगा, बाष्पीकृत हो जाएगा और केवल गोंद शेष रह जाएगा। यानी हमने दोनों को मिलाकर आसानी से तो विलयन बना लिया और आसानी से ही दोनों को हमने पृथक भी कर दिया, तो इसका मतलब है कि ये उत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं, ठीक है ना। जैसे स्टार्च, गोंद या जिलेटिन का सोल, प्रोटीनों का जल में सोल, ये जितने भी प्रकार के बहुलक होते हैं वो सभी भी कार्बनिक विलायकों में सोल ही बनाते हैं, जैसे पेंट, वार्निशेस एटसेट्रा। दूसरे अब बात करते हैं हम द्रव विरोधी कोलाइड्स की। द्रव विरोधी यानी जिसमें विरोध है, विरोध है का मतलब क्या हुआ, आकर्षण बल नहीं है। तो वे कोलाइडी विलयन जिनमें परिक्षेपण माध्यम तथा परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य आकर्षण बल या बंधुता नहीं पाई जाती है, द्रव विरोधी कोलाइड्स कहलाते हैं, ठीक है। इनमें किसी प्रकार का आकर्षण बल नहीं है। तो जब इनमें आकर्षण बल ही नहीं है तो ये आपस में मिलेंगे कैसे, आपस में मिक्स्ड कैसे होंगे? तो इसके लिए हमें क्या है, विशेष विधियां अपनानी पड़ती हैं। अतः हम कहते हैं कि ये आसानी से नहीं बनते, बल्कि विशेष विधियों द्वारा ही इन्हें बनाया जाता है और ये स्थायी नहीं होते। इन्हें स्थायी करने के लिए इनमें कुछ हमें रासायनिक पदार्थ मिलाने पड़ते हैं जो इन्हें स्थायी बनाते हैं। उन पदार्थों को हम स्थायी कारक कहते हैं। तो जब इन्हें स्थायी कारक इनमें मिला दिया जाता है तो इन्हें स्थायी बनाया जाता है, और जब स्थायी बन जाते हैं तो उन्हें पुनः पृथक करना आसान नहीं होता। यानी हमने जब द्रव विरोधी पदार्थों को यानी कि परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम को मिलाकर उसमें स्थायी कारक मिला दिया और एक स्थायी कोलाइड विलयन बना दिया, तो इसमें से हम वापस परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम को पृथक नहीं कर सकते। अतः हम कहते हैं कि ये अनुत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं। जैसे आर्सेनिक सल्फाइड का सोल, फेरिक हाइड्रोक्साइड का सोल, गोल्ड सोल आदि, ठीक है ना। तो इस तरह से ये हो गए द्रव विरोधी कोलाइड्स और द्रव स्नेही कोलाइड्स। अब हम बात करते हैं इन दोनों में अंतर की, कि द्रव स्नेही और द्रव विरोधी कोलाइडों में क्या अंतर होता है। तो देखिए इनमें अंतर। सबसे पहला गुण है निर्माण की विधि। अभी हमने परिभाषा में देखा था कि द्रव स्नेही कोलाइड का मतलब क्या था, जिनमें परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था में आकर्षण बल पाए जाते हैं, अतः इन्हें आसानी से मिलाया बनाया जा सकता है, सीधे ही मिलाकर आसानी से बना सकते हैं। लेकिन द्रव विरोधी या द्रव विरागी कोलाइड क्या होते हैं, उनमें आकर्षण बल नहीं पाए जाते, अतः उन्हें विशिष्ट विधियों द्वारा ही बनाया जाता है, ठीक है। दूसरी बात, प्रकृति भी मैंने आपको बता दी थी कि द्रव स्नेही कोलाइड उत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं, यानी इन्हें वापस पृथक किया जा सकता है, जबकि द्रव विरागी या द्रव विरोधी कोलाइड्स अनुत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं, यानी एक बार ये आसानी से बन जाते हैं, आसानी से स्थायी हो जाते हैं, लेकिन वापस इन्हें प्राप्त नहीं किया जा सकता।
दृश्यता की बात करें कि ये जो द्रव विरागी कोलाइड होते हैं इन्हें अति सूक्ष्मदर्शी, अल्ट्रा माइक्रोस्कोप मतलब अति सूक्ष्मदर्शी द्वारा भी आसानी से नहीं देखा जा सकता। लेकिन द्रव विरागी चूंकि उनमें आकर्षण बल नहीं होते तो एक दूसरे दूर रहते हैं, अतः इन्हें अल्ट्रा माइक्रोस्कोप यानी कि अति सूक्ष्मदर्शी द्वारा आसानी से देखा जा सकता है। स्थायित्व की बात करें तो मैंने आपको बताया था इनमें आकर्षण बल है तो ये आसानी से स्थायी हो जाते हैं, लेकिन ये अस्थायी होते हैं और इन्हें स्थायी करने के लिए हमें इनमें विशेष स्थायी कारक मिलाने पड़ते हैं, कुछ रासायनिक पदार्थ मिलाने पड़ते हैं जो इन्हें स्थायी बना देते हैं। ठीक है, और विद्युत अपघट्य की क्रिया, वैद्युत अपघट्य की अधिक मात्रा द्वारा अवक्षेपित हो जाते हैं यानी कि स्कंदित हो जाते हैं। स्कंदन का मतलब होता है कि परिक्षिप्त प्रावस्था का परिक्षेपण माध्यम से पृथक हो जाना। जैसे उदाहरण से हम समझें कि दूध से पनीर जब हम बनाते हैं तो दूध में हम थोड़ा सा विद्युत अपघट्य के रूप में नींबू का रस यानी सिट्रिक एसिड या सिरका यानी कि एसिटिक एसिड डालते हैं तो उसका जो सॉलिड पार्टिकल होता है जिसको पनीर वाला सॉलिड पार्ट कहते हैं वो अतः अलग हो जाता है। उसी प्रक्रिया को हम स्कंदन कहते हैं। ठीक है ना। तो विद्युत अपघट्य की हमें द्रव स्नेही कोलाइड में स्कंदन करना है, यानी कि हमें डी एम और डी पी यानी कि परिक्षिप्त माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य के आकर्षण बलों को तोड़ना है। तो यहाँ आकर्षण बल ज़्यादा है तो हमें विद्युत अपघट्य की अधिक मात्रा मिलानी पड़ती है, जबकि यहाँ पर आकर्षण बल थे ही नहीं, थे नहीं तो थोड़ी सी मात्रा डालते ही अवक्षेपित हो जाते हैं, यानी कि पृथक पृथक हो जाते हैं। ठीक है ना। श्यानता की बात करें तो इनकी श्यानता परिक्षेपण माध्यम से बहुत अधिक हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि आकर्षण बल बढ़ जाते हैं। कि पहले केवल परिक्षेपण माध्यम के आकर्षण बल थे, अब परिक्षिप्त प्रावस्था के आकर्षण बल भी आ गए, तो इसकी श्यानता तो बढ़ जाती है, लेकिन यहाँ पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता क्योंकि परिक्षिप्त प्रावस्था के और परिक्षेपण माध्यम के मध्य कोई खास आकर्षण बल नहीं पाए जाते। और पृष्ठ तनाव की बात करें, पृष्ठ तनाव यहाँ परिक्षेपण माध्यम से कम हो जाता है क्योंकि परिक्षेपण माध्यम के कणों के बीच में परिक्षिप्त प्रावस्था आ जाती है, लेकिन यहाँ परिक्षेपण माध्यम का परिक्षिप्त प्रावस्था की से कोई लेना देना ही नहीं है, तो इसके पृष्ठ तनाव पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता। टिंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव क्या होता है? टिंडल प्रभाव का मतलब होता है कि जब कोलाइडी कणों पर कोई प्रकाश आपतित होता है तो वो चमकने लगते हैं। ठीक है, अब यहाँ द्रव स्नेही कोलाइड की विलयन क्या होता है, अंत, अपनी इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स यानी अंतराण्विक आकर्षण बलों के कारण इतनी व्यस्त रहते हैं कि वो टिंडल प्रभाव को प्रकट नहीं कर पाते, इनका आकार छोटा हो जाता है, लेकिन इनका आकार बड़ा रहता है, इसलिए ये टिंडल प्रभाव को प्रकट कर देते हैं। ठीक है, जलयोजन, जलयोजन का मतलब है कि पानी मिलाने पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ये जल रागी या द्रव स्नेही प्रकृति के हैं तो विलायक के प्रति आकर्षण के कारण आसानी से जलयोजित हो जाते हैं, यानी कि इनका जल अपघटन हो जाता है। लेकिन द्रव्य विरोधी पर इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि द्रव्य विरोधी हैं ये, इनका नाम ही कह दिया ये केवल विरोध करने वाले हैं, तो विरोध करने वाले होने के कारण इनका जलयोजन भी नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से दो प्रकार के विलयन हो गए, दो प्रकार के कोलाइडी विलयन हो गए, डीएम और डीपी, यानी कि परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था के मध्य आकर्षण बलों के आधार पर, द्रव स्नेही या द्रवरागी एवं द्रव विरोधी या द्रव विरागी। अगला जो वर्गीकरण है वो है परिक्षिप्त प्रावस्था, यानी कि डीपी के कणों के आकार के आधार पर, ठीक है। कणों के आकार का मतलब यह है कि हमने ये कह दिया कि कोलाइडी अवस्था में कणों का आकार होता है एक एन एम से एक हजार एन एम के बीच, लेकिन ये भी बहुत बड़ी रेंज है। इस रेंज में भी कुछ कणों का आकार एक एन एम, दस एन एम, बीस एन एम, सौ एन एम हो सकता है, कुछ कणों का आकार पाँच सौ एन एम हो सकता है, कुछ कणों का आकार नौ सौ एन एम हो सकता है। तो सभी कणों का आकार अलग-अलग है। तो अलग-अलग कणों के आकार के आधार पर हमने जो कोलाइड है उनको तीन भागों में बांटा है, तीन प्रकारों में बांटा है। सबसे पहले कहलाते हैं बहु आणविक कोलाइड, दूसरे कहलाते हैं वृहद आणविक कोलाइड और तीसरे कहलाते हैं संगुणित कोलाइड। तीन प्रकार के कोलाइड विलयन है ये। देखिए अब आधार इनको, इनके वर्गीकरण को देखते हैं। सबसे पहला हमने बात की बहु आणविक कोलाइड, मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड्स। बहु मतलब बहुत सारे, आणविक मतलब अणुओं से बने कोलाइड, यानी ऐसे कोलाइड जो बहुत सारे अणुओं से मिलकर बने हैं। यानी कि इन अणु कोलाइडों में क्या होता है कि जो मुख्य सब्सटेंस या कोई डिस्पर्स्ड फेज यानी कि परिक्षिप्त प्रावस्था के जो कण होते हैं वो वास्तव में बहुत छोटे आकार के होते हैं, लेकिन उनके मध्य वांडरवाल आकर्षण बल पाए जाते हैं। तो उन वांडरवाल आकर्षण बलों के कारण वो गुच्छों के समान, जैसे अंगूर के गुच्छे होते हैं, इस तरह से गुच्छों के समान के पुंज बना लेते हैं और वो पुंज या जो समूह बन जाते हैं, जो गुच्छे बन जाते हैं, उनका आकार फिर इस रेंज में आ जाता है, यानी कि कोलाइडी परास में आ जाता है। और कोलाइडी परास में आने के कारण जब वो कोलाइडी व्यवहार प्रदर्शित करते हैं तो उनको हम बहु आणविक कोलाइड कहते हैं, ठीक है ना। तो जब किसी कोलाइडी विलयन में परिक्षिप्त प्रावस्था के कण बहुत छोटे आकार के होते हैं, लेकिन वांडरवाल आकर्षण बलों के कारण छोटे-छोटे कण एकत्रित होकर पुंज या समूह या गुच्छे बना लेते हैं, तो इस प्रकार के पुंज का आकार जब एक एन एम से एक हजार एन एम की परास का हो जाता है तो उन्हें हम बहु आणविक कोलाइड कहते हैं। समझ में आ गया ना? बहु आणविक यानी बहुत सारे अणुओं से मिलकर बने कोलाइड, जैसे सल्फर का सोल, सल्फर का तो फॉर्मूला ही एस एट लिखा जाता है, यानी कि आठ परमाणु तो इसमें जुड़े हुए हैं ही, ठीक है ना। तो ये हो गया एक उदाहरण जिसमें हम बहु आणविक कोलाइड की बात करते हैं, ठीक है ना। यहाँ आकार बहुत छोटा था इसलिए बड़े बनने के लिए उन्होंने अपना एक ग्रुप बना लिया, लेकिन अब दूसरे प्रकार जो अपन बात कर रहे हैं उसका नाम है वृहद आणविक कोलाइड।
वृहद मतलब बड़ा, MACROMOLECULER COLLOIDS. बड़ा आकार का मतलब हुआ कि इनमें खुद अणु ही इतने बड़े आकार का है कि वो कोलाइडी परास खाए। जब परिक्षिप्त प्रावस्था के कण स्वतः ही कोलाइडी परास यानी कि एक एन एम से एक हजार एन एम के होते हैं तो उन्हें अपने बड़े आकार के कारण ही वृहद आणविक कोलाइड कहते हैं। ठीक है, जितने भी प्राकृतिक कोलाइड हैं ज़्यादातर इसी श्रेणी में आते हैं, जैसे स्टार्च, सेलुलोज, प्रोटीन, एंजाइम्स, सभी प्रकार के बहुलक, विटामिन आदि। ये सभी प्राकृतिक पदार्थ हैं और ये सभी अपने बड़े आकार के कारण वृहद आणविक कोलाइड कहलाते हैं। तीसरे हैं और सबसे महत्वपूर्ण आज के इस वर्गीकरण के संगुणित कोलाइड। अभी संगुणित कोलाइड क्या होते हैं? संगुणित कोलाइड का मतलब होता है जो आपस में एक दूसरे से गुणित हो रहे हैं, किसी विशेष अभिविन्यास में गुणित हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं और वो संगुणित होने के बाद कोलाइडी परास में आ रहे हैं और कोलाइड के समान व्यवहार कर रहे हैं। ठीक है ना। तो इनकी विशेषता सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि जब इनकी सांद्रता बहुत कम होती है तब तो क्या होता है, ये विलयन में घूमते रहते हैं, उतराते रहते हैं। ठीक है ना। क्या मतलब है इसका कि जब किसी विलयन में मान लीजिए कोई पात्र है जिसमें ये डीएम भरा हुआ है और इसमें जो कोलाइडी पदार्थ है, जो भी पदार्थ जिसका हमें कोलाइड बनाना है वो कम मात्रा में है, तो कम मात्रा में अगर है तो वो ऐसे इस तरह से दूर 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 रहते हैं। ठीक है, और इस समय ये सामान्य विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करते हैं। ठीक है ना। इसमें उदाहरण हम साबुन का लेते हैं। साबुन जिसका सूत्र होता है सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ एन ए, जिसको हम कहते हैं सोडियम स्टीयरेट। ठीक है, जब ये इसकी जो स्ट्रक्चर को हम बनाएं तो इसके स्ट्रक्चर को इस तरह से बनाते हैं। ये तो इसकी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला है और यहाँ पर इसका ये सी ओ एन ए वाला क्रियात्मक समूह है, यानी कि C double bond O O minus और एन ए प्लस। तो ये तो इसका होता है ध्रुवीय सिरा, यानी कि जिस जिस पर पॉजिटिव और नेगेटिव पोल प्रेजेंट हैं, और ये वाला कहलाता है अध्रुवीय सिरा। ठीक है ना, इसे हम कहते हैं टेल और इसे कहते हैं हम हेड। ठीक है, ये टेल है और ये हेड है। ये हेड वाला पोर्शन ध्रुवीय है, ये टेल वाला पोर्शन अध्रुवीय है। ये ध्रुवीय होने के कारण कहलाता है जल रागी, यानी कि पानी से आकर्षित होता है, और ये कहलाता है अध्रुवीय सिरा जल विरागी कहलाता है, और ध्रुवीय सिरा जल रागी कहलाता है क्योंकि इसमें ध्रुवता उत्पन्न हो गई है। तो जब ये कण वल जल में बहुत कम मात्रा में होते हैं, यानी कि इनकी सांद्रता बहुत कम होती है, तब तो ये सामान्य विद्युत अपघट्य की तरह यानी कि अपघटित हो जाता है। ये सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ माइनस और एन ए प्लस में। तो जब ये कम सांद्रता में होता है तब तो इस तरह से आयनित हो जाता है और एक सामान्य विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करता है।
लेकिन जैसे जैसे इसकी सांद्रता बढ़ने लगती है वैसे वैसे जल में या विलयन में इन आयनों की संख्या बढ़ने लगती है। और इन आयनों की संख्या जब बढ़ने लगती है तो ये अपने आप में इस तरीके से अभिविन्यासित हो जाते हैं कि इनके सबके जल रागी सिरे एक तरफ और जल विरागी सिरे एक तरफ हो जाते हैं। तो ये अपने आप जब अभिविन्यासित होते हैं तो ये इस तरीके से एक फूल की आकृति में अभिविन्यासित हो जाते हैं, ठीक है ना। ये जो ये जो पोर्शन है ये तो इसका हेड वाला पोर्शन है और ये वाला जो पोर्शन है ये इसकी टेल टेल वाला पोर्शन है वो ये है। तो इस तरह इसकी संरचना में देखिए सबका जल विरागी सिरा तो ये केंद्र की तरफ आ गया और सबके जल रागी सिरा केंद्र से बाहर की तरफ यानी जल की तरफ चले गए। और ये जो बीच में स्थान बन जाता है इसके इसे कहते हैं हम केंद्र कोण। यहाँ कोई जल के विपरीत यानी कि तैलीय प्रकृति का कोई सब्सटेंस आ सकता है जिस पर ये जो जल विरागी सिरा है आसानी से आकर्षित होकर उन पर अटैच हो जाता है या जुड़ जाता है। तो हमने संगुणित कोलाइड में साबुन का उदाहरण लिया। क्यों लिया? क्योंकि ये जब कम सांद्रता पर होता है तब तो ये सामान्य विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करता है, लेकिन जब इसकी सांद्रता को अधिक कर दिया जाता है तो ये आपस में संगुणित हो जाते हैं और इस तरह की एक संरचना बनाते हैं। और इस संरचना का आकार अब कोलाइडी परास का यानी कि एक एन एम से एक हज़ार एन एम के बीच का हो जाता है और ये कोलाइड के समान व्यवहार करने लगते हैं। इस प्रकार की ये जो संरचना बनती है साबुन की, इस पूरी प्रक्रिया में इसको हम मिसेल कहते हैं और पढ़ा भी है आपने, मिसेल कहते हैं। ये साबुन की क्रियाविधि के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है। तो देखते हैं वे कोलाइडी विलयन जो निम्न सांद्रता पर, ठीक है ना, निम्न सांद्रता पर प्रबल विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करते हैं, लेकिन उच्च सांद्रता पर कोलाइडी विलयन के समान व्यवहार करने लगते हैं, उन्हें हम संगुणित कोलाइड कहते हैं। इन्हें मिसेल भी कहा जाता है, जैसे साबुन व अपमार्जक यानी डिटर्जेंट, ठीक है। अब हमने यहाँ बात की सांद्रता की कि जिस कहीं कुछ किसी की निम्न सांद्रता और कभी उच्च सांद्रता, तो इस सांद्रता का क्या क्राइटेरिया है, कौन सी सांद्रता को हम निम्न कहेंगे और कौन सी सांद्रता को उच्च कहेंगे। तो इसके लिए एक बाउंड्री लाइन बताई है जिसको हम क्रांतिक मिसेल सांद्रता यानी कि CMC कहते हैं, ठीक है ना। CMC क्या होती है? क्रांतिक मिसेल सांद्रता यानी कि CMC क्या होती है? वह सांद्रता जिससे निम्न सांद्रता पर वह रासायनिक पदार्थ विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करे, ठीक है, जिससे निम्न सांद्रता पर ये विद्युत अपघट्य बन जाए, लेकिन उससे उच्च सांद्रता पर वह मिसेल का निर्माण करने लगे, तो उसे हम क्रांतिक मिसेल सांद्रता यानी कि CMC कहते हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए। जैसे साबुन के लिए CMC का मान दस की घात माइनस तीन एम मोलरता में होता है, यानी कि इससे कम सांद्रता होगी तब तो ये साबुन जो है विलयन में प्रबल विद्युत अपघट्य के समान व्यवहार करेगा, लेकिन इससे उच्च सांद्रता अगर हो जाएगी तो ये मिसेल का निर्माण करने लगता है और कोलाइडी व्यवहार प्रदर्शित करने लगता है। अब मिसेल निर्माण के लिए क्रांतिक मिसेल सांद्रता के साथ साथ ताप का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो ताप का क्या रोल होता है कि वह निश्चित ताप जिससे उच्च ताप पर ही मिसेल का निर्माण होता है क्राफ्ट ताप कहलाता है। यानी उस ताप से नीचे मिसेल नहीं बन सकते, उनको इतनी एनर्जी नहीं मिलती कि वो मिसेल का निर्माण कर सकें। तो इसलिए एक निश्चित ताप है जिससे उच्च ताप पर तो मिसेल बनेंगे लेकिन निम्न ताप पर नहीं बनेंगे, उसे ही हम क्राफ्ट ताप कहते हैं। CMC में भी ऐसा ही होता है कि CMC से निम्न सांद्रता पर मिसेल नहीं बनते, उच्च सांद्रता पर मिसेल बन जाते हैं। उसी प्रकार क्राफ्ट ताप होता है कि जिससे निम्न ताप पर तो मिसेल नहीं बनते लेकिन उच्च ताप पर मिसेल बन जाते हैं, उन्हें हम क्राफ्ट ताप कहते हैं। ठीक है ना। और कौन-कौन से अणु मिसेल बना सकते हैं? वे सभी अणु जिनमें जल स्नेही और जल विरागी सिरा दोनों ही विद्यमान हों, वो ही मिसेल निर्माण की प्रवृत्ति रखते हैं। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि मिसेल निर्माण होता कैसे है, क्या क्रियाविधि है, और यहीं से हमें साबुन की क्रियाविधि को भी समझना है ताकि हम उसका क्वेश्चन भी आंसर कर सकें। तो मिसेल निर्माण की क्रियाविधि, सबसे पहले CMC या इससे उच्च सांद्रता पर रासायनिक पदार्थ की संगुणित फूल जैसी संरचना को मिसेल कहते हैं। ठीक है, मैंने ये बताया था ना इस तरह की उच्च सांद्रता पर कब CMC या इससे उच्च सांद्रता पर पदार्थ की फूल जैसी संगुणित संरचना को ही मिसेल कहते हैं। ठीक है, जैसे सोडियम स्टीयरेट जिसका सूत्र होता है C seventeen S thirty five C O O N A, इसकी सत्रह कार्बन की जो श्रृंखला होती है वो तो जल विरोधी होती है, जिसे हम टेल या पूंछ कहते हैं। ठीक है ना, और ये जल विरागी या अध्रुवीय सिरा होता है। एवं सी ओ ओ एन यानी क्रियात्मक समूह वाला जो आयनिक भाग होता है उसे जलरागी कहते हैं या हेड या सिर कहलाता है। ठीक है ना, तो देखिए ये है C seventeen S thirty five C O N A. जब इसकी सांद्रता दस की घात माइनस तीन एम से कम होगी तो इस तरीके से अपघटित हो जाता है। ठीक है, और जब ये अपघटित होगा तो यह ये वाला जो हिस्सा है, इसको पूंछ वाला टेल है, ये जल विरोधी सिरा कहलाता है। क्यों? क्योंकि ये अध्रुवीय है। ठीक है ना, और ये जो क्रियात्मक समूह वाला हिस्सा है इसको हेड या सिर पोर्शन कहते हैं और इसको जलरागी सिरा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये ध्रुवीय है और जल से आकर्षित हो जाता है। ठीक है ना, तो जब स्टीयरेट आयन जल में आयनित होते हैं तो इनकी सांद्रता CMC से अधिक होने पर इनका जल रागी सिरा जल से आकर्षित होता है, जबकि जल विरागी या कहें जल विरोधी सिरा जल से प्रतिकर्षित होता है। अतः जल विरोधी सिरा तो अंदर की ओर और हेड वाला यानी कि जल आकर्षी सिरा बाहर की ओर व्यवस्थित होकर गोलाकार संरचना बनाते हैं, जिसे मिसेल कहते हैं। ठीक है, देखिए इस तरीके से ये तो अपना साबुन था, ये इसका टेल वाला हिस्सा, ये हेड वाला हिस्सा। तो यहाँ देखो ये टेल वाले हिस्से ये रहे और हेड वाला हिस्सा ये रहा। ठीक है, सभी हेड वाले हिस्से बाहर की तरफ हैं और सभी टेल वाले हिस्से अंदर की तरफ हैं और ये बीच में बन जाता है क्रोड। मिसेल के क्रोड में ही चिकनाई या ग्रीस के कणों को फंसाकर साबुन अपनी अपमार्जन क्रिया संपन्न करता है। समझ में आ गया ना? कम सांद्रता होगी तो इस तरह से अपघट्टे का काम करेगा, लेकिन जैसे ही ज़्यादा सांद्रता बनेगी ये अणु आपस में व्यवस्थित होंगे, इस तरह की फूल के समान संरचना बना लेते हैं, जिसे हम आ, मिसेल कहते हैं। तो देखिए अब क्वेश्चन को समझते हैं। साबुन की अपमार्जन क्रिया समझाइए। वही जो मिसेल बनाने की क्रिया थी, हमें पता है कि साबुन का विलयन जल में संगुणित कोलाइड के समान व्यवहार करता है, यानी कि विलयन में साबुन की सांद्रता CMC से अधिक होने पर साबुन के अणु मिसेल का निर्माण करते हैं। मिसेल के केंद्र क्रोड में चिकनाई या मैल के कण आकर्षित हो जाते हैं, क्योंकि मिसेल का जल विरोधी सिरा चिकनाई को आकर्षित करता है। तो जब चिकनाई युक्त सतह पर मिसेल के अणु चिपक जाते हैं तो हाथ से रगड़ने या किसी चीज और से ब्रश लगा से करने चिकनाई की बूंद सतह सहित मिसेल के अणु सतह से पृथक हो जाते हैं तथा पानी से धोने पर बह जाते हैं। इस प्रकार सतह चिकनाई से मुक्त हो जाती है। देखो डायग्राम से समझते हैं इसको हम। ये है, ये तो है साबुन, साबुन का ये है जल विरागी पूंछ और ये है जलरागी सिरा, ठीक है ना। सबसे पहले ही चिकनाई युक्त सतह है, इस पर चिकनाई लग रही है, इस पर हमने साबुन लगाया तो साबुन के जो अणु हैं उस अणु का जो जल विरागी हिस्सा है, जो जल विरागी हिस्सा होता है वो तेल रागी या चिकनाई रागी होता है, क्योंकि इनकी अपोजिट नेचर होती है। तो ये मिसेल का निर्माण कर लेते हैं, क्योंकि इसका जो जल विरागी सिरा है वो इस तेल में आकर्षित होकर या तेल की बूंद में आकर्षित होकर इसे अटैच हो जाता है, ठीक है। फिर जब हम इसको रगड़ते हैं यहाँ से, तो रगड़ने पर ये जो चिकनाई की बूंद है ये सहित ये मिस साबुन के जो अणु है इसको दूर ले जाते हैं और ये पूर्ण मिसेल का निर्माण हो जाता है। फिर जब इसको पानी से धोया जाता है तो ये सतह से दूर हट जाता है और ये सतह चिकनाई से मुक्त हो जाती है, ठीक है ना। इस तरह से साबुन अपनी अपमार्जन क्रिया को संपन्न करता है। तो मुझे लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमने दो प्रकार का वर्गीकरण यहाँ देखा है। कौन-कौन सा, एक तो बंधुता के आधार पर डीएम और डीपी के मध्य बंधुता के आधार पर, दूसरा डीपी के कणों के आकार के आधार पर, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर पांच प्रकार से वर्गीकरण की हैं, जिनमें हमने सोनों को अलग-अलग प्रकार से अलग-अलग भागों में बांटा है, ठीक है। मुझे लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा। Thank you.